हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का टारगेट सिविल सर्विसेज में। चलिए आज हम लोग करेंगे सेट नंबर टू, ठीक है। इससे पहले क्या है, फर्स्ट सेट यानी हम लोग कर चुके हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगी। जो हमारे नए व्यूवर्स हैं वहाँ से जाकर स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही UPPCS की जो भी हैंगे वो दूसरे चैनल पे जाकर स्टडी करेंगे, उसकी लिंक भी हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन, साथ में आप भी सॉल्व करते रहिएगा। सो फर्स्ट क्वेश्चन है, निर्धनता का दुष्चक्र की अवधारणा किससे संबंधित है? देखिए ये सारे टॉप क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप एक नोटबुक बना लीजिए जिस पे आप नोट करते चलिएगा सारे क्वेश्चन। काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है वीडियो, वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, साथ में ये भी लिखकर बताइएगा आप किस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि UP triple S C PET examination कराएगी जिसको आपको क्वालिफाई करना होगा। ओके, सो यहाँ पे राइट ऑप्शन है ऑप्शन बी, यानी और नर्कसे की बात हो रही है। दुष्चक्र की अवधारणा किससे संबंधित है? और नक्शे से। ओके, चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत की नई औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे किस पे आधारित है? यहाँ पे उन्नीस सौ इक्यानवे के बारे में बात हो रही है, किस चीज़ पे आधारित है, डिपेंडेंट है। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, यानी सभी पे, उदारीकरण, निजीकरण एवं वैश्वीकरण। अभी हम बात करें, समझने की कोशिश करें तो उन्नीस सौ इक्यानवे की औद्योगिक नीति के अंतर्गत बहुत से परिवर्तन किए गए, क्योंकि उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण जो नई आर्थिक नीति के आधार स्तंभ थे वे सभी प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से औद्योगिक नीति से जुड़े हुए थे। यहाँ तक बात समझ में आ रही है? आ रही हो तो कमेंट बॉक्स में यस लिख के बताना, ये भी बताना आपके कितने क्वेश्चन इसमें से सॉल्व हो रहे हैं। ओके, चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, भारत में पहली औद्योगिक नीति कब भारत में आई? सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी, यानी उन्नीस सौ अड़तालीस में। छह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को तत्कालीन उद्योग एवं वाणिज्य मंत्री डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने स्वतंत्रता के बाद पहली औद्योगिक नीति का प्रस्ताव रखा। इस नीति में मिश्रित अर्थव्यवस्था की आर्थिक विचारधारा स्वीकार की गई, जिसमें औद्योगिक विकास के लिए सार्वजनिक तथा निजी दोनों क्षेत्रों पर बल दिया गया। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ रही बात? व्याख्या तो पूरी डिटेल से सुनिएगा, ठीक है। वीडियो को दो या तीन बार वॉच जरूर कीजिएगा। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस क्षेत्र से अधिकतम कुल घरेलू बचत प्राप्त होती है? तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, यानी घरेलू क्षेत्र से बात हो रही है। भारत में अधिकतम कुल घरेलू बचत घरेलू क्षेत्र से ही प्राप्त होती है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में मानव विकास सूचकांक में समाविष्ट है।
सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, यानी यहाँ पे सभी की बात हो रही है। जीवन प्रत्याशा द्वारा परिलक्षित दीर्घजीवी एवं स्वस्थ जीवन, विद्यालय शिक्षा के मध्य वर्ष एवं साक्षरता दर द्वारा परिलक्षित शिक्षा तथा ज्ञान की प्राप्ति, मासिक प्रति व्यक्ति आय के रूप में परिलक्षित जीवन स्तर अतः उपयुक्त सभी विकल्प इसमें सही होंगे। ओके, यहाँ पे मानव विकास सूचकांक की बात हो रही है। कई बार ये क्वेश्चन आपके पूछे जा चुके हैं, तो यूपी जीके के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, यानी यूपी ट्रिपल एस सी के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। आप यूपी का कोई भी एग्जाम देंगे आपको pet examination क्वालिफाई करना ही होगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना किस वर्ष हुई थी? सो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, यानी 1956 में। 19 जनवरी 1956 को केंद्र सरकार ने समस्त 245 भारतीय तथा विदेशी बीमा कंपनियों को अपने अधिकार में ले लिया था। ठीक है, तो डेट याद रखिएगा 1956 is a most important date है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जब बर्फ पिघलती है तो उसका आयतन होगा। चलिए इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए। अगर आप तैयारी करें तो इतना तो आपको मालूम होगा कि जब बर्फ पिघलती है तो उसका आयतन होगा, घटता है, बढ़ता है, पहले घटता है, बढ़ता है या फिर वही रहता है। ठीक है, तो इसका आंसर आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में दीजिए। चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें कार्बन नहीं होता? ठीक है, देखिए यहाँ पे नहीं शब्द लगा है, वेरी कंफ्यूज पैदा करता है। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी, यानी बलुआ पत्थर। ठीक है, हीरा में आपको कार्बन मिलेगा, ग्रेफाइट में कार्बन एवं कोयला तो कार्बन है ये। ठीक है, तो बलुआ पत्थर क्या है? ये कार्बन नहीं है। यहाँ तक सबको समझ में आ रही है बात? चलिए अगला क्वेश्चन है, भारी जल है एक डैश। राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी, यानी मंदक। यहाँ पे बात हो रही है डी टू वो की। ठीक है, हाइड्रोजन के समस्थानिक यानी आइसोटोप ड्यूटेरियम तथा ऑक्सीजन का एक यौगिक है। सामान्य रूप से उपयोग में लाए जाने वाले मंदकों में भारी जल, ग्रेफाइट, बेरिलियम तथा हल्का जल शामिल होता है। भारी जल एक उत्कृष्ट मंदक है। यह आपके पीसीएस एग्जाम में भी पूछा जा चुका है, जिसने भी दिया होगा उसको तो क्लियर से मालूम होगा। ओके फ्रेंड, चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कौन सी धातु चाकू से काटी जा सकती है?
यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी सोडियम। समझ रहे हैं, इसे हम क्या है चाकू से आसानी से काट सकते हैं। तो ये भी क्वेश्चन आपको रिपीट किया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन है, पादपों द्वारा वायुमंडल में जल परिवर्धन की प्रक्रिया कहलाती है। देखिए यहाँ पे डायरेक्ट बात हो रही जल परिवर्धन की प्रक्रिया के बारे में, आप लोगों ने सुना होगा इसमें। तो इसका आंसर आना चाहिए फ्रेंड। चलिए इसका जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी अवक्षेपण की बात हो रही है। वर्षा ऋतु में लकड़ी से बने दरवाजों के फूलने का कारण अंतःशोषण है या एक विशेष प्रकार का विसरण है। जब ठोस एवं कोलाइड्स द्वारा पानी को अवशोषित किया जाता है तो इसके कारण उसके आयतन में वृद्धि होती है। अतः शोषण के प्रमुख उदाहरणों में बीजों और सूखी लकड़ियों द्वारा जल का अवशोषण है। यहाँ तक बात समझ में आ रही फ्रेंड? चलिए सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? चलिए इसका तो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी एस्कॉर्बिक एसिड। 99% बच्चों को तो मालूम होगा, किसको किसको मालूम है कमेंट बॉक्स में बताइएगा तो। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इलायोप्लास्ट किसे संग्रहित करता है? देखिए अगर आपको पेट एग्जाम निकालना तो कंटिन्यू वीडियो देखनी ही होगी। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी वसा। इलायोप्लास्ट यानी एक प्रकार का ल्यूकोप्लास्ट होता है, ठीक है, यानी जो पौधे में लिपिड भंडारण के लिए विशिष्ट है। इलायोप्लास्ट जो है वो फ्लोस्टोग्लोबुली को वसा की बूंदों के रूप में इकट्ठा करता है। विभिन्न प्रकार के ल्यूकोप्लास्ट होने के कारण इलायोप्लास्ट गैर पिगमेंट होते हैं, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आ रही है। तो इलायोप्लास्ट किसे संग्रहित करेगा? वसा को संग्रहित करेगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, लाल रक्त कोशिकाओं की कब्रगाह कौन है? तो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी तिल्ली की बात हो रही है, लाल रुधिर कणिकाएं, ठीक है। तो इसकी कब्रगाह कौन है? तिल्ली, जिसे हम प्लीहा बोलते हैं। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, राउटर किस प्रकार की युक्ति है? अब देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी तंत्र जाल। राउटर एक क्या है, ये नेटवर्किंग उपकरण है, समझ रहे हैं, यानी जिसका प्रयोग कई नेटवर्कों को जोड़ने के लिए किया जाता है। ये ओ एस आई संदर्भ के तीसरे स्तर का उपकरण है। इसका प्रयोग विभिन्न रूट पर पहुंचने और उनका पता लगाने के लिए किया जाता है। इसके अतिरिक्त यह द्वितीय स्तर के विभिन्न उपकरणों के बीच एक सेतु का काम भी करता है। यहाँ तक बात क्लियर हुई। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, चिपको आंदोलन किससे संबंधित है?
देखिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये सारे क्वेश्चन आपके रिपीट किए जा रहे हैं। सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी वन संरक्षण से। चिपको आंदोलन पर्यावरण सुरक्षा का एक महत्वपूर्ण आंदोलन है। ये भारत के उत्तराखंड राज्य यानी समझ रहे हैं उस समय उत्तर प्रदेश का भाग था। किसानों ने वृक्षों की कटाई का विरोध करने के लिए प्रारंभ किया था। यहाँ तक बात क्लियर हुई। चलिए अगला क्वेश्चन है, जीव मिल्खा सिंह किस खेल से जुड़े? यहाँ पे आपने एक फिल्म देखी होगी भाग मिल्खा भाग। सो यहाँ पे जो राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन सी यानी golf is a right option. यहीं पे कंफ्यूज हो जाते हैं अधिकतर बच्चे और क्या करते हैं क्वेश्चन को गलत करके चले आते हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे pet exam में, ठीक है। वो आपका चाहे lekhpal हो या vdo या फिर यूपी से जितने भी रिलेटेड कोई एग्ज़ाम होंगे वो सारे pet exam से ही होंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, फिरोज तुगलक द्वारा स्थापित दारुल शफा क्या था? सो यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन बी यानी खैराती अस्पताल। समझ रहे हैं यहाँ पे क्या करता थे कि रोगियों की चिकित्सा के लिए फिरोज शाह तुगलक ने दिल्ली में दारुल शफा अथवा खैराती दवाखाना की स्थापना की। यहाँ रोगियों को निःशुल्क चिकित्सा एवं भोजन की उत्तम व्यवस्था थी। यहाँ तक बात क्लियर हुई। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, वैदिक काल में बलि शब्द का क्या अर्थ था? देखिए यहाँ पे डायरेक्ट बात हो रही है बलि शब्द का, यानी पे बात हो रही है वैदिक काल के बारे में पूछा जा रहा है, भी ध्यान दीजिएगा वैदिक काल की बात हो रही है। सो अब यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन डी यानी प्रजा द्वारा शासक को भेंट। वैदिक काल में जो बलि शब्द का अर्थ था यानी प्रजा द्वारा शासक को जो भेंट दिया जाता था उसे क्या कहते थे? बलि कहते थे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कौन से बौद्ध ग्रंथ में सोलह महाजनपदों का उल्लेख है? अब देखिए यहाँ पे राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन ए यानी अंगुत्तर निकाय। समझ रहे हैं, अंगुत्तर निकाय बौद्ध धर्म का एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है। इस निकाय में ही सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता है। समझ रहे हैं, आपने नाम सुना होगा अवंती, अंग, काशी, कौशल, चेदी, वत्स, मगध, मल्ल, समझ रहे हैं, अस्मक, कंबोज, कुरु, कांधार, वची, पांचाल, मत्स्य, सूरसेन, ठीक है। ये सभी महाजनपद आज के उत्तरी अफगानिस्तान से बिहार तक और हिंदकुश से गोदावरी नदी तक फैले हुए हैं।
समझ रहे हैं फ्रेंड? सो फ्रेंड ये रही वीडियो, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, ठीक है। और जो हमारे नए व्यूवर्स हैं यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि pet exam निकालना है भैया। अगर आप pet exam नहीं क्लियर करेंगे, ठीक है, एक बात ध्यान में सुन लीजिए, नहीं क्लियर करेंगे तो आप कोई भी वैकेंसी नहीं भर सकते उत्तर प्रदेश में, समझ रहे हैं। तो वेरी इंपॉर्टेंट है। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay, thanks, best of luck, thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।